हेलो फेंड्स मेरा नाम रबिंद्र है आज की इस वीडियो में फेंड्स हम बात करेंगे फार्मा सिटकल इंडस्टी में यूज किये जाने वाले वेंग वेलिंस के बारे में फ्रेंड्स पहले तो हम जानेंगे कि फार्मा सिटकल इंडस्टी में किस किस टाइप के वेंग विलिंस को यूज किया जाता है फ्रेंड्स फार्मा सिटकल इंडस्टी में most of three type के वेंग विलिंस यूज किया जाते हैं friends, first होते हैं, हमारे, anitical wearing balance, जो कि most of left-century principle में, यूच किये जाते हैं, friends, second होते हैं, हमारे industrial wearing benefits, जो कि हमारे process area में, यूच किये जाते हैं, इन दोनों के अलावा, friends, एक और wearing balance है, जो कि हमारी activity में involved होता है, और उसे हम बोलते हैं, checkwear, फ्रेंट्स चेकवेर भी एक टाइप का वेंग बेलेंस है जो कि आपके प्रोडेक्ट को ओनलाइन वेंग करता है तो फ्रेंट्स यह तो हो गया कि हमारे प्रोसेस एरिया में कहां कहां और किस टाइप में हम वेंग विलेंस को यूज करते हैं फ्रेंट्स अब हम बात करेंगे कि Calibration और Verification इन दोनों में variation क्या है Calibration क्या होता है और Verification क्या होता है और हमें कब-कब ये perform करने होते हैं तो friends सबसे पहले हम बात करेंगे Calibration की famils Calibration की दिये हम क्या करते हैं 도 balance का जो भी standard치 weight limit है उसकी standard치 weight limit को जो हम valid करते हैं उस limit को बोलते हैं balance calibration फ्रेंट्स balance calibration में हम क्या करते हैं उस standard weight का minimum और maximum bit ballot कर देते हैं कि हम इस limit से इस limit तक यूज कर सकते हैं जो की 100% balance capacity का नहीं होता है most of company 95% तक maximum calibrate करते हैं और minimum list count का 100 time ballot करते हैं फ्रेंट्स अब हम बात करेंगे verification के बारे में हैं तो फ्रेंट्स verification क्या होता है जो की हम daily basis पर जो भी हमारी calibrated limit है हम उसको cross check करते हैं जिसको हम बोलते हैं verification फ्रेंट्स I hope कि आपके काफी doubt clear हुए होंगे अब फ्रेंट्स हम बात करेंगे कि आखिर किस किस condition में और कब-कब आपको फ्रेंट्स वेंग का calibration करना है तो फ्रेंट्स वेंग calibration के लिए आपको monthly, quarterly या yearly ये कुछ required standard बना रखे हैं और्गनाईशन्स ने जो की as per your SOP रहेगा करना रहता है फ्रेंट्स इसमें जो yearly होता है most of organization yearly calibration के लिए external agencies यह बाहरी कोई company या group को offer करती है कि वो आके उनके weighing को calivate कर दे लेकिन कुछ company है जो की ये जो work है इसको maintenance department के according perform करवाते हैं यानि maintenance department उनको perform करता है और ballot करता है उनकी limit को फ्रेंट्स अब हम बात करेंगे verification की तो फ्रेंट्स verification जो भी internal department है internal department meaning होता है फ्रेंट्स जो आपका user department है उसके ही employees या staff person उस balance को daily basis पे verify करते हैं कि जो भी वो bet कर रहे हैं वो proper हो भी रहा है या नहीं हो रहा है फ्रेंट्स अब हम बात करेंगी और एक और condition create होती है यदि आपको आपका weighing balance एक place से second place पे लेके जाना है उस condition में आपको calibration करना पड़ेगा verification नहीं करना पड़ेगा तो friends मैं रभिंद related to pharma related to guidelines और relating to supporting document और interview से related बहुत सारी वीडियो आप लोगों के लिए बनाता हूं यदि चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe करें वीडियो को like से जरूर करें ओके बाई